दोस्तों स्वागत है आप सभी का चैनल पे और आज के इस वीडियो में हम करने वाले हैं processor comparison Intel i5 12 generation के साथ में Ryzen का 5600X के साथ में करेंगे। तो जो i5 है 12 जनरेशन वो है 12600K और जो AMD का Ryzen 5600 है X 5600X latest है उसके साथ करेंगे कंपैरिजन और मैं आपको बताऊंगा कि इन दोनों में क्या क्या डिफरेंसेस है स्पेसिफिकेशन वाइज। तो चलिए शुरू करते हैं आज की इस वीडियो को। तो दोस्तों जो i5 12600K है उसमें आपको 10 कोर्स देखने को मिल जाते हैं और 16 थ्रेड्स देखने को मिल जाते हैं। तो उसमें से जो 6 कोर्स है वो परफॉर्मेंस वाले कोर्स है और जो 4 कोर्स है वो एफिशिएंसी वाले कोर्स है। तो जो पावर एफिशिएंसी के वक्त 4 कोर्स का इस्तेमाल किया जाएगा। जो पावरफुल कोर्स है उसकी जो जो मैक्सिमम बूस्टिंग क्लॉक है वो है 4.9 गीगाहर्ट्ज़ की और जो एफिशिएंट कोर्स है उसकी बूस्टिंग है 3.6 गीगाहर्ट्ज़ तक। जबकि जो Ryzen 5600X है उसमें आपको 6 कोर और 12 थ्रेड देखने को मिल जाते हैं, जिसकी बूस्टिंग जो है वो है 4.6 गीगाहर्ट्ज़ तक की। Intel i5 12600K DDR5 RAM को भी सपोर्ट करता है जो कि काफ़ी लेटेस्ट है और इंटेल ही सबसे पहले DDR5 को सपोर्ट करने वाला प्रोसेसर, वर्ल्ड्स फर्स्ट प्रोसेसर बन चुका है जो कि DDR5 को सपोर्ट करता है। और ये जो CPU है ये दो Motherboards के मतलब इसके जो Motherboards है ये यहाँ पे दो टाइप के भी मिलने वाले हैं, एक DDR4 के साथ में, एक DDR5 के साथ में। तो ये भी एक इसका एडवांटेज है कि ये जो CPU है ट्वेल्व जनरेशन वाला ये DDR4 भी सपोर्ट करता है 3200 मेगाहर्ट्ज़ तक बाय डिफ़ॉल्ट और DDR5 भी सपोर्ट करता है 4800 मेगा मेगाहर्ट्ज़ तक बाय डिफ़ॉल्ट। जबकि जो Ryzen है 5600X वो सिर्फ DDR4 support करता है 3200 मेगाहर्ट्ज़ तक बाय डिफ़ॉल्ट। लेकिन आप ओवरक्लॉक यानी जो स्पीड मैंने बताई है उससे ऊपर भी आप जा सकते हो दोनों ही CPUs में। बायोस के ज़रिए आप जो मेमोरी को थोड़ा और ओवरक्लॉक भी ऊपर तक कर सकते हो अगर आपकी किट सपोर्टेड हो और आपका Motherboard भी उतना अच्छा हो कि दोनों कंपैटिबल हो अच्छे से और हायर स्पीड्स भी ओवरक्लॉक वाली सपोर्ट कर सके, तो ज़रूर आप इससे ऊपर भी लेके जा सकते हो अपनी RAM को। इंटेल जो है वो जो 12600K है और जो बाकी जो CPUs लॉन्च हुए हैं वो सभी PCI Gen 5.0 को भी सपोर्ट करते हैं। तो इंटेल वर्ल्ड्स फर्स्ट 5.0 सपोर्ट करने वाला कंज्यूमर सेगमेंट में CPU बन चुका है। और जो Ryzen 5600X है तो 5600X अभी तो मतलब पहले लॉन्च हुआ था तो वो तो PCI Gen 4.0 के साथ में ही आता है। हो सकता है जो नेक्स्ट जनरेशन Ryzen है उसमें शायद PCI 4 and 5 दोनों का सपोर्ट हो, लेकिन फ़िलहाल जो लेटेस्ट 5600X है वो सिर्फ PCI Gen 4.0 को सपोर्ट करता है। इंटेल में आपको इंटीग्रेटेड GPU भी देखने को मिल जाता है जिसका नाम है UHD 770 इंटीग्रेटेड GPU, जो कि 4K रेजोल्यूशन को सपोर्ट करता है। यानी आप इसके आई GPU से 4K monitor के मज़े ले सकते हो। 60 हर्ट्ज़ तक ये सपोर्ट करता है 4K रेजोल्यूशन को, जो कि काफ़ी अच्छी बात है।
तो इसका मतलब अगर आपके पास 4K monitor है या 4K लेने के लिए सोच रहे हो और इंटीग्रेटेड जीपीयू के साथ भी आपको यूज़ करना है तो आप इसको यूज़ कर सकते हो 4K resolution पर। वहीं जो Ryzen 5600X है उसमें आपको कोई भी इंटीग्रेटेड जीपीयू देखने को नहीं मिल जाता। इसका मतलब आप वो मतलब बिना किसी Graphics Card के इस अपने अगर Ryzen का सीपीयू लेते हो तो बिना किसी Graphics Card के आप Monitor पर कुछ नहीं देख पाओगे, ना आपका कंप्यूटर चालू होगा। तो अगर आपको Monitor पे पिक्चर देखनी है या काम करना है, Monitor चालू होना चाहिए और कंप्यूटर चालू होना चाहिए, तो Ryzen 5600X के साथ में एक Graphics Card लगेगा ही लगेगा, चाहे वो GT 710 लगाओ जो कि तीन हज़ार रुपये का आता है, या आप अच्छा वाला भी लगा सकते हो, जैसी आपकी रिक्वायरमेंट है वैसा आप चूज़ कर सकते हो। लेकिन फिलहाल जो 5600X है उसमें कोई भी इंटीग्रेटेड जीपीयू नहीं है, तो आपको Graphics Card तो लेना ही लेना होगा। लेकिन जो Ryzen 5600G है वो भी सिमिलर प्राइस का मिलता है, उसमें आपको इंटीग्रेटेड जीपीयू देखने को मिल जाता है और थोड़ी सी कैश मेमोरी कम है, तो ये सीन है। लेकिन 5600G में आपको रेडियन ग्राफिक्स देखने को मिल जाता है। तो अगर आपको इंटीग्रेटेड जीपीयू चाहिए Ryzen में तो आप 5600G ले सकते हो। 5600G का मैंने रिव्यू बनाया, 3400G के साथ में कंपेयर किया, उसका वीडियो आई बटन में यहाँ पे मिलेगा। कैश मेमोरी की बात करें तो इंटेल में आपको 20 MB की स्मार्ट कैश देखने को मिल जाती है, वहीं जो Ryzen 5600X है उसमें आपको 35 MB की कैश मेमोरी देखने को मिल जाती है। लेकिन गेमिंग में और वीडियो एडिटिंग में कैश मेमोरी ज़्यादा कोई इंपॉर्टेंट रोल प्ले नहीं करती। इसका मतलब 35 MB cash जो है Ryzen में 15 MB ज़्यादा इंटेल से, उसमें आपको कुछ मेजर डिफरेंस या कोई नोटिसेबल डिफरेंस बिल्कुल भी देखने को नहीं मिलेगा। तो आप इंटेल के साथ में अगर आपको जाना है तो आराम से जा सकते हो। ये मत सोचना कि Ryzen में ज़्यादा कैश है तो आपको गेमिंग में ज़्यादा FPS मिलेंगे, वीडियो एडिटिंग थोड़ी जल्दी हो जाएगी, ऐसा कुछ नहीं है। कैश मेमोरी इन दोनों चीज़ों में इतना कोई मैटर नहीं करता। तो दोस्तों ये तो था main differences i5 12600K और Ryzen 5 5600X के बीच में मेन डिफरेंसेस ये थे। और इसका जो रिव्यू है यानी 12600K का रिव्यू और बाकी 12 जनरेशन के रिव्यू भी मैं चैनल पर जल्दी ही डालूंगा, तो उसके लिए चैनल को अभी के अभी कर लो सब्सक्राइब। ये कंपैरिजन अच्छा लगा तो उसको लाइक भी कर देना, शेयर भी करना, ताकि बाकी लोग भी कंपैरिजन देख के डिसाइड कर सके कि दोनों में क्या क्या डिफरेंसेस है। और अगर आपको ऐसे इंटरेस्टिंग टेक वीडियोस भी देखना है तो चैनल TechnicalGuideKV को अभी के अभी कर लो सब्सक्राइब। आज के इस वीडियो में इतना। ये वीडियो देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत thank you.